जौनपुर में एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है प्यार की सजा मौथ हो गई है यूति से मिलने गए युवक की लड़की के परजनों लेल लाठीक और खुलहाडी से मार कर मौथ के घाट उतार दिया जौनपुर के खेता सरा थानचेत के लत्तीपुर गाउनिवासी धनबली 22 से पूतर राम सकल का थानचेत के एक गाउं की सजात्ती यूति से काफी दिनों से प्रेम प्रसंग चल रहा था यूति के परजन इस संबंद से खुस नहीं थी सनिवार की राज जब यूति के गाउं में पहुच कर मुलाकात कर रहा था यह बात यूति के परजनों को पता चली तो वह मौके पर जाकर यूत धनबली की लाठी डंडे वा कुलहाडी से बुरी तरह पिटाई कर अपने घर लेकर चले गए यूति ने यह बात यूवक के परजनों को बताई जिसके बाद परजन पुलिस को सूचना देते हुए यूति के घरा धंबली पुलिस मरना सन्न हो चुके यूवक को रात में पीच सी सूधी ले गई जहां चिकिस्तक ना होने पर समदाई स्वास्केन सागंज ले जाया गय जहां उपचार के दवरां उसकी मौत हो गई पुलिस ने सवकु कब्ज में लेकर पोस्तमाचम के लिए भेज दिया मृतक के चचेरे भाई सर्दार बिंद की तहरीर पर तीन आरोपियों के खिलाब मुकदमा दर्ज कर लिया गया है पुलिस तीनों आरोपियों को हिरासत मे लेकर उस्ताज कर रही है मृतक युवक धन्बली अभिवाहित था तथा घर पर रहकर खेती का काम करता था धन्बली के बजपन के समय ही पिता राम शकल की मौत हो चुकी है वही मा प्रमीला देवी की मौत भी तीन वर्स पहले हुई थी